नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS, मैं हूं आपके साथ दीपक गुप्ता। राहुल गांधी इस समय टी शर्ट पहनकर जो यात्रा निकाल रहे हैं उसको लेकर सवालात खड़े हैं। राहुल गांधी की टी शर्ट को लेकर सवाल खड़े हो गए, इनकी यात्रा को लेकर सवाल खड़े हो गए। क्या इनकी यात्रा सक्सेसफुल हो पाएगी या नहीं? मुख्तार अब्बास नकवी, जिनको बड़े पद कैबिनेट के तौर पर दिए गए थे प्रधानमंत्री के नेतृत्व में, आगे भेजा गया था राज्यसभा में भी, लेकिन इसके बाद इनके राजनीतिक सफर पर रोक लगती नजर आई। लेकिन मुख्तार अब्बास नकवी अब भी भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में कई सारी बातें रख रही हैं और राहुल गांधी की यात्रा को लेकर तमाम बातें रख दी हैं। ना सिर्फ मुख्तार अब्बास नकवी बल्कि बाबा रामदेव ने भी यहाँ पर कुछ बड़ी बातें कही हैं राहुल गांधी के टी शर्ट में यात्रा करने को लेकर, क्योंकि एक यात्रा होती है जिसमें आप सर्दी के मौसम को देखते हुए जैकेट पहनकर शॉल ओढ़कर यात्रा कर सकते हैं, लेकिन राहुल गांधी टी शर्ट पहनकर यात्रा कर रहे हैं, चाहे कड़ाके के एक डिग्री का टेम्परेचर क्यों ना हो या फिर दिन का समय क्यों ना हो। लेकिन सवाल आ रहा है कि राहुल गांधी की टी शर्ट को लेकर बीजेपी क्या सोच रही है। मुख्तार अब्बास नकवी ने एक सीधा बयान दिया। सबका यह कहना है कि राहुल गांधी टी शर्ट पहनकर घूम रहे हैं तो टी शर्ट पहनने से कोई सन्यासी नहीं हो जाता, क्योंकि आप देखते होंगे पहाड़ों में, बर्फ़ की वादियों में कई संत साधु ऐसे होते हैं जो सिर्फ एक भगवा रंग का चोला ओढ़कर पूरी सर्दी बिता देते हैं। राहुल गांधी भी इस पूरी सर्दी को टी शर्ट में बिता दिए। अब इस पर मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा कि इस चोले को ओढ़कर कोई सन्यासी नहीं हो जाएगा, इस टी शर्ट में कोई सन्यासी नहीं हो जाएगा, ये सिर्फ चुनावी वायदे हैं, जनता को दिखावे हैं और ये सब आगे भी जारी रहेंगे इनके। तो वहीं बाबा रामदेव कहते हैं कि राहुल गांधी टी शर्ट के अंदर इनर पहनकर चल रहे हैं, इसलिए इनको ठंड नहीं लग रही, क्योंकि जो बॉडी का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है वो होता है आपके चेस्ट की साइज़ का, उसमें अगर आपकी ठंड चली जाती है तो दिक्कत तब आती है। तो बाबा रामदेव का एक ऐसा बयान सामने आया। तो सभी के अलग अलग बयान सामने आ रहे हैं और राहुल गांधी की टी शर्ट को लेकर बातें कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अपने राजनीतिक जमीन जो खोई हुई थी जमीन, उनको वापस पाने के लिए राहुल गांधी ये सब ड्रामा रच रहे हैं। तो बाबा रामदेव, मुख्तार अब्बास नकवी, इससे पहले तमाम बड़े बीजेपी नेताओं ने एक एक करके बातें कही थी। राहुल की टी शर्ट से लेकर बड़ी हुई दाढ़ी और जूते को लेकर भी सवालात खड़े हो रहे हैं। देखते हैं राहुल गांधी इस पर क्या अपने बयान देते हैं। खैर, उन्होंने बयान काफ़ी सारे दे दिए कि उनको अब ठंड नहीं लग रही है, जब कांपेंगे, जिस दिन कांपेंगे उस दिन वो टी शर्ट के ऊपर जैकेट पहन लेंगे, लेकिन पहले जाकर उस किसान को जैकेट पहनाइए, उस किसान को शॉल उड़ाइए जो ठंड में टी शर्ट में बनियान में खेती करता है, उसको ठंड नहीं लगती, तो उसकी फिक्र कर लीजिए, मेरी फिक्र छोड़कर राहुल गांधी का ये बयान सामने आया है। लेकिन देखते हैं राहुल गांधी की ये जो तपस्या कह रहे हैं, जो अपने आप को तपस्वी कह रहे हैं, क्या ये सब 2024 के लोकसभा चुनाव को जीतने के लिए है? क्योंकि यहाँ पर राहुल गांधी अपने आप को तपस्वी कह रहे हैं, तो सब ये कह रहे हैं कि महाकाल के असली भक्त पीएम मोदी हैं। अगर आप तपस्वी हो तो पीएम मोदी महाकाल के असली भक्त हैं और वो 2024 का चुनाव जीत जाएंगे। लेकिन देखते हैं कि इस इन सब बयानबाजियों में कौन जीत हासिल करता है, राहुल गांधी के अब क्या पलटवार होते हैं। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।